पैसों का विवाद सबसे बड़ा हो जाता है और पारिवारिक रिश्तों में इसकी अहमियत तब बढ़ जाती है जब केवल और केवल पैसे को ध्यान में रख करके केस किया जाए। भरण पोषण से संबंधित हो सकता है या Alimony से संबंधित हो सकता है। भरण पोषण यानी हर महीने दिए जाने वाले पैसे को हम भरण पोषण कहते हैं और एक साथ जो तलाक के समय, चलाक तलाक के चलने के दौरान या तलाक की समाप्ति के समय जो पैसा दिया जाता है पति के द्वारा पत्नी को, उसे हम Alimony भी कहते हैं। एक मुश्त जो राशि होती है उसे हम Alimony कहते हैं। जी हाँ, और इसे किस तरीके से डिफाइन किया जाता है, कैसे कोर्ट डिटरमाइन करती है, किन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना maintenance या Alimony मिलेगा, हम इसी मुद्दे, इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। आप सभी ने शुरुआत की है Legal Advice में अशोक पांडे के साथ और इस चैनल के माध्यम से लगातार जो लीगल कंटेंट है, इंफॉर्मेशन है, वो आप तक पहुंचाने का हमारा रहता है प्रयास। इस वजह से नए सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं आखिर मोड ऑफ पेमेंट maintenance या Alimony को लेकर के कैसे होता है। सबसे पहले तो जो maintenance होता है, ये आप समझिए कि हर महीने का जो पैसा है ना, हर महीने का जो खर्चा है, चाहे बच्चों के लिए या वाइफ के लिए दिया जाए, उसे हम maintenance कहते हैं। और ये फिक्स पीरियड के लिए भी होता है। जैसे आपने कोर्ट में केस लगाया तो आपको इंटरिम maintenance, मतलब वो केस के चलने के दौरान जो दिया जा रहा है वो maintenance इंटरिम maintenance कहलाता है। और जब कोर्ट फाइनली डिसाइड कर दे कि ठीक है आपको इतना पैसा, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, जो भी एक्स वाई जेड अमाउंट है, वो परमानेंटली अब जब तक वो आपकी वाइफ है तब तक देना है, आप उसे फाइनल maintenance कहते हैं। इसी के विपरीत एक साथ अगर आपको पैसे मिले तो, क्योंकि ये तो रही बात हर महीने मिलने वाले पैसे जिसे हम भरण पोषण कहते हैं, लेकिन अगर एक साथ मिलने वाला जो पैसा है Alimony, वो काफ़ी बार इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि अब छूट करके निकल करके दूसरे रिश्ते में जाना है। जी हाँ, पति को भी या पत्नी को भी, जैसी भी स्थिति बने, आपसी सहमति तलाक में तो दोनों पति पत्नी आपस में ही डिसाइड कर लेते हैं कि आखिर कितना maintenance होगा या देना होगा या कितना पत्नी को चाहिए, व्हाटएवर। लेकिन जो कॉन्टेस्टेड divorce है वहां पर क्योंकि ये स्थिति कोर्ट के सामने होती है, तो या कि ये बात मीडिएटर के सामने जाए या कि फिर कोर्ट डिटरमाइन करे, और या कि फिर जो भी आप क्लेम कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल पति कहता है कि मैं 10 लाख रुपए maintenance देने के लिए, Alimony देने के लिए अपनी पत्नी को, बच्चों को तैयार हूं, लेकिन उसके बाद मेरा कोई इनसे लेना देना नहीं रहेगा। वहीं पत्नी कहती है कि मुझे 30 लाख रुपए maintenance चाहिए। अब दोनों के बीच का बीच का रास्ता निकालना है तो मामला आपका मीडिएशन में जाता है। जो मध्यस्थता करने वाला है, कोर्ट का ही जो व्यक्ति होता है, वो आपके बीच में मीडिएट करता है और दोनों के बीच का एक रास्ता निकालने की कोशिश करता है। लेकिन अगर नहीं तो फिर मामला ट्रायल में चला जाता है और वहां पर पत्नी को चाहिए कि वो पति के सारे एसेट्स को प्रूव करने की कोशिश करे, और ये डिपेंड करेगा कि पत्नी के पास कितनी अर्निंग थी, क्या वो काम कर रही थी, वो जॉब कर रही भी थी या नहीं, इसके साथ ही साथ उसके पास प्रॉपर्टी क्या है, कितनी है, इन सारी चीज़ों के ऊपर <coughs> ध्यान रखा जाता है। साथ ही साथ जो पति है उसके पास कितने एसेट्स हैं, उसके पास कितनी प्रॉपर्टी है या उसकी अर्निंग क्या है, इन सारी चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है कि मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी पति या पत्नी कितनी है और खासकर पति के पास में क्या है।
अब जो मंथली सैलरी है या मंथली इनकम है वो भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कारण उसके पीछे ये है कि जब पति कमाएगा नहीं तो वो देगा कहाँ से, तो इस वजह से कोर्ट ध्यान में रखती है कि आखिर दोनों की अर्निंग कितनी है, दोनों के बीच के एसेट्स कितने हैं और उसके हिसाब से वो एक कंबाइंड स्टेटस कोर्ट निकाल करके देने का प्रयास करती है। अब ये डिपेंड किस किस चीज़ में करता है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट जो आपका पैरामीटर हो गया प्रॉपर्टी, दूसरा प्रॉपर्टी के साथ मतलब दोनों की प्रॉपर्टी, हस्बैंड की प्रॉपर्टी और वाइफ की प्रॉपर्टी। और इसके साथ में ये भी इंपॉर्टेंट होता है कि कंडक्ट ऑफ पार्टी क्या है। फॉर एग्जांपल वाइफ का किसी और के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, वो वहां पर maintenance या Alimony क्लेम कर रही है तो उसे दिक्कत होगी। और इसी के साथ में कोर्ट ये भी ध्यान में रखती है कि एबिलिटी टू पे कितना है, मतलब हस्बैंड की अर्निंग लाख रुपए है या दस हज़ार है या दस लाख है, व्हाटएवर। तो ये कोर्ट डिटरमाइन करती है, डिपेंड करता है कि आपकी स्टेटस क्या है, फाइनेंशियल कैपेसिटी कितनी है, और जो आपकी अर्निंग या फाइनेंशियल कैपेसिटी है उसके हिसाब से on the basis of circumstance ये Alimony या maintenance का प्रिंसिपल डिपेंड किया जाता है। खासकर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम Alimony की बात कर रहे हैं, तो अगर आप ये समझें कि तीस प्रतिशत के आसपास फॉर एग्जाम्पल जो टोटल एसेट्स हैं हस्बैंड के, तो वो एक करोड़ रुपए के आसपास के हैं। और अगर कोर्ट को ऐसा जस्टिफाइड लगता है कि वाइफ ने एक लंबा टाइम इस शादी में दिया, तो कोर्ट लगभग तीस प्रतिशत के आसपास maintenance, सॉरी माफ़ कीजिएगा, Alimony वाइफ को दे सकती है। और ये जो तीस प्रतिशत है वो तब बढ़ जाएगा या बच्चे वाइफ के साथ में ही अगर रहते हैं। अगर दोनों के बीच में अगर एमिकेबल सेटलमेंट हो गया वेल एंड गुड, अदरवाइज आप मोटा मोटी ये समझें कि लगभग तीस प्रतिशत के आसपास वाइफ को आपके एज एन जो भी आपके पास में एसेट्स हैं, वन टाइम जो सेटलमेंट Alimony मिलने वाली है वो लगभग चली जाती है। जो मेडिकल एक्सपेंसेस हैं, फॉर एग्जांपल वाइफ लंबे समय से बीमार है, पति उसे खर्चा या पैसे नहीं दे रहा उसके ट्रीटमेंट के लिए, तो वो भी कंक्लूड हो जाता है as per the needs of wife, और जो कोर्ट Alimony या maintenance के प्रिंसिपल में भी कंसीडर करती है। और इसको लेकर के एक विशेष जजमेंट है, वो आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये doctor Gladstone versus Geeta Gladstone का judgement 2003 volume 1 DMC page number 617, Kerala division bench high court का ये जजमेंट था, काफ़ी महत्वपूर्ण, जहां पे Alimony या maintenance के प्रिंसिपल को कोर्ट ने काफ़ी एलिबरेट किया और समझाने की कोशिश की कि आखिर इसके डेट्रीमेंटल या डिटरमाइन करने के कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं, इसके बारे में कोर्ट ने की थी बात। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको हमारे चैनल के माध्यम से दी गई जानकारी आती है पसंद, लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपकी कोई पर्सनल परेशानी है, आप मुझे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्टली आपकी या मेरी हो जाएगी बात। आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें, इसी कामना के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।